हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है drKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त drkanhaiya Bikaner Rajasthan से। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करने वाले हैं कि क्यों कुछ लोग छोटी-छोटी बातों पर एंजाइटी में चले जाते हैं जबकि कुछ लोग एंजाइटी में नहीं जाते। चाहे कितना भी नेगेटिव एनवायरनमेंट क्रिएट हो फिर भी वो एंजाइटी के अंदर नहीं जाते। और इससे बाहर निकलने का जो GM प्रिंसिपल है वो क्या है वो मैं आपके साथ में पूरा पूरा शेयर कर रहा हूं। इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। दोस्तों ये जो GM प्रिंसिपल है, ये GM प्रिंसिपल क्या है, इसको मैंने गूगल मैप प्रिंसिपल बोला है। ये जो गूगल मैप प्रिंसिपल है ये क्या है थोड़ा सा समझिएगा कि अगर आपने अपनी जिंदगी के अंदर गूगल मैप को यूज किया है तो उसके अंदर क्या होता है कि जैसे ही आप एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए आप उससे नेविगेशन मांगते हो तो वो आपको एक पूरा रास्ता सजेस्ट करता है। और उस रास्ते पर चलते चलते अगर आप उस रास्ते के अकॉर्डिंग ना चलते हुए किसी दूसरे रास्ते पे भी चले जाते हो तो गूगल मैप है वो आपको शिकायत नहीं करता, वो यहां से भी आपको क्या सजेस्ट कर देता है, वापस एक नया रास्ता सजेस्ट कर देता है। मान लीजिए कि आपने इस रास्ते की भी बात पे नहीं गए, यहां पे भी गूगल मैप की बात नहीं मानी और आप किसी दूसरे रास्ते पे चले गए, तब भी गूगल मैप क्या करता है, आपको एक नया रास्ता वापस एक रीशेड्यूल कर देता है वापस आपकी मंजिल तक पहुंचने का, जहां तक आपने फाइनल डेस्टिनेशन डाला था। मतलब यहां पर जो गूगल मैप है वो आपसे बिल्कुल भी शिकायत नहीं करता कि आपने मेरी पहले बात नहीं मानी इसलिए मैं अब आपको दूसरा रास्ता नहीं बताऊंगा। मतलब ये रुक के नहीं बैठता, आपको कंटिन्यूअसली क्या प्रोवाइड करता है, सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है। आपने यहां पे भी बात नहीं मानी तब भी वो आपको रास्ता बताएगा, आपने यहां पर भी बात नहीं मानी, चौथी बार भी बात नहीं मानी तब भी बताएगा, पांचवी बार नहीं मानी तब भी बताएगा, छठी बार नहीं मानी तब भी बताएगा। गूगल मैप कहीं पर भी नहीं रुकता, ये हर बात पर आपको क्या बताता है, सॉल्यूशंस बताता है। अगर आपने कुछ भी मिस्टेक मतलब गूगल मैप के अकॉर्डिंग नहीं चले तो। तो दोस्तों जिंदगी के अंदर दो तरह के लोग होते हैं, एक तो जो इस गूगल मैप प्रिंसिपल की तरह लोग होते हैं और एक इसके अगेंस्ट वाले लोग होते हैं। जो अगेंस्ट वाले जो लोग होते हैं उनके अंदर क्या होता है कि उनको कुछ भी अनएक्सपेक्टेड होता है, मतलब कोई भी चीज उनकी इच्छा के विरुद्ध हुई, जैसा वो सोच रहे थे, जैसा वो प्लान कर रहे थे, अगर उसके अकॉर्डिंग उनको चीजें नहीं मिली तो वहां पर वो रुक कर बैठ जाते हैं कि अब क्या होगा, कैसे होगा, क्या करेंगे, आगे बढ़ पाएंगे, नहीं बढ़ पाएंगे, मैं तो अपनी मंजिल तक कभी नहीं पहुंच पाऊंगा क्योंकि यही रास्ता था जिससे मैं पहुंच सकता हूं। मंजिल तक पहुंचने के बहुत सारे रास्ते होते हैं, किसी भी चीज को करने के बहुत सारे रास्ते होते हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन जब आप यहां पर रुक जाते हो तो रुकते ही वो जो चीज है वो कंटिन्यूअसली, क्योंकि वो चीज पूरी हो नहीं रही तो हमारे दिमाग के अंदर कंटिन्यूअसली क्या चलती रहती है, वो चलती रहती है, जिसके कारण हमारे अंदर ओवर थिंकिंग होती है।
जब हम यहाँ पर प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस निकालने के ऊपर नहीं जाते, कोई नए अल्टरनेट वेज पे नहीं जाते, तो वो चीज़ हमारे दिमाग में रुक जाती है और वो किसका फॉर्मेशन कर देती है, ओवर थिंकिंग का फॉर्मेशन कर देती है। मान लीजिए कि आप जयपुर जाना चाह रहे थे और आपकी बस लेट हो गई, तो अब क्या होगा, कैसे होगा, बस छूट गई तो वहीं पर रुक गए, ट्रेन छूट गई वहीं पर रुक गए। तो यहाँ पर ये जो ब्लॉक लगता है उसके कारण क्या होती है, ओवर थिंकिंग होती है, और उस ओवर थिंकिंग के कारण हम किस में चले जाते हैं, स्ट्रेस में और एंजाइटी के अंदर चले जाते हैं। दूसरी तरफ जो लोग होते हैं वो गूगल मैप की तरह होते हैं कि अगर मान लीजिए कि बस छूट गई, कोई बात नहीं, अभी और कौन सा अल्टरनेट वे है, अच्छा ट्रेन से जा सकते हैं, ट्रेन अभी अवेलेबल नहीं है, अच्छा दो घंटे बाद के चलो दो घंटे बाद में चले जाएँगे, अच्छा ट्रेन नहीं है, आ, कोई प्राइवेट टैक्सी जा रही है तो उसमें जा सकते हैं, हाँ उसमें चले जाते हैं, और कौन सा वे है जिससे हम वहां पर पहुंच सकते हैं। मतलब यहाँ वाले जो लोग होते हैं वो रुकते नहीं हैं किसी भी बात में, हर एक चीज का क्या तलाशते हैं, सॉल्यूशन तलाशते हैं। तो जो लोग सॉल्यूशन ओरिएंटेड होते हैं वो कभी भी स्ट्रेस में, कभी भी एंजाइटी के अंदर नहीं जाते। जो प्रॉब्लम ओरिएंटेड लोग होते हैं, जो एक कोई भी अनएक्सपेक्टेड हुआ उसके ऊपर रुक गए, उससे आगे नहीं बढ़ रहे, वहीं रुक के रह गए, उनके अनुसार उनकी प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन था वो सिर्फ एक ही सॉल्यूशन था, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं, तो वहीं पर जब रुक गए तो वो लोग किस में चले जाते हैं, एंजाइटी के अंदर चले जाते हैं, ओवर थिंकिंग के अंदर चले जाते हैं। और जो लोग सॉल्यूशन ओरिएंटेड होते हैं, जिनके दिमाग में ये रहता है कि नहीं, हर एक चीज के समझने के, हर चीज को अंडरस्टैंड करने के अनेकों वे होते हैं, कोई भी जो घटना घटित होती है उसको और भी बहुत सारे एक्सप्लेनेशंस होते हैं, और भी बहुत सारे रास्ते होते हैं, और उन सब के लिए हमेशा वो क्या रहते हैं, ओपन रहते हैं। जो गूगल मैप की तरह होता है वो कभी भी एंजाइटी के अंदर नहीं जाते, कभी भी स्ट्रेस के अंदर नहीं जाते। तो हमें भी हमारा जो थॉट प्रोसेस है, हमें भी हमारी जो आदतें हैं वो गूगल मैप की तरह करनी होती है। अगर हम गूगल मैप प्रिंसिपल को यूज करते हैं अपनी लाइफ के अंदर तो हम किसी भी चीज के अंदर नहीं ठहरते, किसी भी चीज के अंदर नहीं रुकते। और वास्तविक जो जीवन है वो बहने के अंदर है। ना हवा कभी छुट्टी मारती है, ना टाइम कभी छुट्टी मारता है, ना पानी कभी छुट्टी मारता है, लगातार बहते रहते हैं। प्रकृति के अंदर सब चीजें लगातार बहती रहती है। तो गूगल मैप के सिद्धांत को अगर हम भी हमारे जीवन में यूज करते हैं और बहना सीख लेते हैं तो प्रकृति के साथ में हम लोग बहना शुरू कर देते हैं, तो जीवन बहुत ज्यादा आनंददायी होता है। लेकिन अगर हम यहां पर रुकना शुरू कर देते हैं, और रुकना जो है प्रकृति के अगेंस्ट है, नेचर के खिलाफ है, तो अगर हम यहां पर रुकते हैं तो हमारे दिमाग के अंदर जैसे ठहराव होता है, जैसे ट्रैफिक रुक जाता है, बहुत ज्यादा जाम हो जाता है, बहुत ज्यादा शोरगुल होने लग जाता है, चीजें आनंददायी नहीं रहती, उसी तरह से हमारे दिमाग के अंदर भी जब थॉट्स का ट्रैफिक बढ़ जाता है, अनऑर्गेनाइज्ड हो जाता है ये थॉट का ट्रैफिक। क्यों? क्योंकि वहां पर रास्ते में कुछ चीजें रुक गई है। तो वही सारी चीजें क्या क्रिएट करती है, एंजाइटी क्रिएट करती है, स्ट्रेस क्रिएट करती है। तो दोस्तों यहां पर हम लोग इस GM प्रिंसिपल को अपनी जिंदगी में अपनाएं, अपनी जिंदगी को खोलें, अपनी जिंदगी को प्रकृति के बहाव के साथ में बहाना शुरू करें, तो हम कभी भी एंजाइटी के अंदर नहीं जाएंगे, स्ट्रेस के अंदर नहीं जाएंगे, panic के अंदर नहीं जाएंगे, ओसीडी के अंदर नहीं जाएंगे, depression के अंदर नहीं जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल drKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने किस प्रकार से हम हमारे जीवन के बहाव को प्रकृति के बहाव के साथ में तालमेल कर सकते हैं, कैसे हम हमारी पर्सनालिटी के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी डेवलप कर सकते हैं कि हम भी गूगल मैप की तरह हो जाएं, कि हम भी हर वक्त सॉल्यूशन ओरिएंटेड हो जाएं, अल्टरनेट वेव्स के लिए हम हमेशा तैयार रहें। तो इसके ऊपर हम लोगों ने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा कोर्स, CBT का कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने अंदर लर्न करके, जिसको समझ के आप अपनी पर्सनालिटी के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त चेंज ला सकते हैं और अपने आप को साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से दूर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।